कर्नाटक से उठे हिजाब विवाद पर हंगामा जारी है। अभी भी कर्नाटक के न जाने कितने जिलों में हिजाब को लेकर प्रदर्शन हो रहा है। कई स्टूडेंट्स शिक्षण संस्थानों में हिजाब पहनने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं कई छात्र ऐसे भी हैं जो हिजाब के विरोध में सड़कों पर हैं। इसी विवाद में जब कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने एंट्री लेने की कोशिश की तो उनकी परेशानी बढ़ गई। शुक्रवार को कुवैत स्थित भारतीय दूतावास ने शशि थरूर को फटकार लगाई है, एक पाकिस्तानी एजेंट का भारत विरोधी ट्वीट रीट्वीट करने पर। दूतावास ने ट्वीट को पाकिस्तानी एजेंट का ट्वीट बताया और कहा कि इस तरह से भारत विरोधी तत्वों को प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से कुवैत स्थित भारतीय दूतावास ने लिखा, ये देखकर दुख हुआ कि भारतीय संसद के एक माननीय सदस्य पाकिस्तानी एजेंट के भारत विरोधी ट्वीट को रीट्वीट कर रहे हैं, जिसे उसकी भारत विरोधी गतिविधियों के लिए पाकिस्तान का शांति का दूत पुरस्कार भी दिया जा चुका है। इस तरह से भारत विरोधी तत्वों को प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने भारतीय दूतावास के इस ट्वीट को रीट्वीट किया है। ऐसे थरूर के ट्वीट को लेकर जब विवाद बढ़ा तो फिर थरूर ने इस पर सफाई भी पेश की। कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने लिखा, मैं इस व्यक्ति का समर्थन नहीं करता, मैंने उसके बारे में कभी नहीं सुना, लेकिन मैं उसके द्वारा व्यक्त की गई भावना से चिंतित हूं, जिसे भारत के कई दोस्तों ने शेयर किया है। शशि थरूर ने विवादित ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा था, घरेलू घटनाओं के अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव होते हैं। मैंने खाड़ी के अपने दोस्तों से भारत में इस्लामोफोबिया के बढ़ने और उसकी निंदा करने के लिए प्रधानमंत्री की अनिच्छा के बारे में सुना है। हमें भारत पसंद है, लेकिन हमारे लिए अपना दोस्त बनना इतना कठिन मत बनाओ। थरूर ने जिस ट्वीट को रीट्वीट किया था उसमें दावा किया गया था, कुछ शक्तिशाली कुवैती सांसदों के एक समूह ने कुवैत की सरकार से भारत की सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी के किसी भी सदस्य के कुवैत में प्रवेश पर तत्काल रोक लगाने की मांग की। इसी ट्वीट में आगे कहा गया था, सांसदों ने कहा, हम चुपचाप बैठकर मुस्लिम लड़कियों पर होते अत्याचार नहीं देख सकते हैं, ये उम्मा के एकजुट होने का समय है। शशि थरूर ने इसी ट्वीट को रीट्वीट किया था जिस पर लताड़ लगाई गई है। अब सोचिए जरा, देश के पढ़े लिखे सांसद ही अगर इस तरह की गलतियां दोहराएंगे तो फिर देश में शांति बनाए रखने में तो परेशानी होगी ही। पाकिस्तान हमारा दुश्मन है और ऐसे किसी भी विचार की भारत सराहना नहीं करता कि किसी और देश की विचारधारा को हम अपनी बना लें, खासकर जो देश विरोधी हो। इस सबसे पहले देश में हिजाब को लेकर बढ़ रहे विवाद और उस पर अलग अलग देशों से की जा रही टिप्पणी पर विदेश मंत्रालय ने साफ कहा था कि देश के आंतरिक मामलों में बाहरियों की टिप्पणी स्वीकार्य नहीं होगी।
अरिंदम बागची ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिजाब के मुद्दे पर किए गए सवाल को लेकर कहा था, ये विदेश मंत्रालय का विषय नहीं है, हमारी कोई सीधी प्रतिक्रिया नहीं है, ये भारत का आंतरिक मामला है, इस पर किसी बाहरी व्यक्ति या किसी अन्य देश की कोई भी टिप्पणी स्वागत योग्य नहीं है। और आप सोचिए, इसके बाद भी पाकिस्तान से की गई देश विरोधी टिप्पणी को शशि थरूर बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं। आप शशि थरूर के इस एक्शन पर क्या रिएक्शन देना चाहते हैं? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं।